हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सब भी का इस यूटूब चैनल इंडिया रेलवेज फैक्स में फ्रेंड जब ट्रेंड किसी ऐसे स्टेशन से पास होती है जहां उसका स्टॉपेज नहीं है वहाँ एक फ्लैग में स्टेशन पे खड़ा होकर ट्रेंड को ग्रीन फ्लैग दिखाता है और जब भी दो ट्रेंड एक दूसरे के करीब से गुजरते हैं तब दोनों ट्रेंड के लोको पाइलेट एक दूसरे को ग्रीन फ्लैग शो करते हैं जब कि दोनों भी कंडिशन में ट्रेन को green signal का clearance रहता है रेलवे के टम में इसे flag exchange ऐसा कहा जाता है तो आए जानते हैं इसकी ज़रूरत क्यूं होती है तो फ्रेंट जब ट्रेन किसी station से गुजरती है तब उसका असिस्टन लोको पाइलेट और station पे खड़ा flag master दोनों भी एक दूसरे को green flag शो करते हैं असिस्टन पाइलेट का flag शो करने का मतलब होता है उसे signal clearance मिल गया है और station पे खड़े flagman द्वारा green flag दिखाने का मतलब होता है कि train को station authority यानि station master द्वारा signal clearance दिया गया है साथ ही जैसे जैसे train गुजरती है flagman train को observe करता है और देखता है कि train के bogies में कोई problem तो नहीं है कहीं sparking या फिर bogie coupling में कोई problem तो नहीं है और train के सभी bogie station पे से पास हुए है या नहीं ये सब चेक करने के बाद flagman एक बर फिर green flag train के last bogie में बैठे guard को show करता है और अगर उसे कोई problem दिखा तो red flag guard को show करता है secondly जब double line track पर से दो train साइड से पास होते है तब दोनो train के loco pilot green flag show करते है जब train double line track पे से चलती है तब train का loco pilot अपने बाजू वाले track को observe करते रहता है और जब loco pilot को opposite direction से train आते दिखती है तब वो सामने वाले train को green flag show करता है और ये message देता है कि आगे track clear है और आप बिना किसी problem के आगे बढ़ सकते हैं और same green flag सामने से आने वाले train का loco pilot भी show करता है और वो भी यही same message देता है कि आपका track clear है और आप भी बिना किसी रुकावट के आगे बढ़ सकते हैं तो friends ये reason है जिसकी वज़े से train को green flag show किया जाता है